कॉमन सेंस है आप में ? अब यह साब पपाने की वह रहा है ? बताएंगे जवाब देखे कॉछ कॉमन सेंस है आप में ? जोड़ा तो बहुत है नहीं कहीं तो बहुत है अंदर रखेंगे चेक करो इधर कहीं तो Hey ! Welcome to India First News मैं हूँ अभी नए Sony और आज का जो प्रोग्राम हम करने जा रहे है उसका नाम है Youth First जिसमें हम लोगों से पूछेंगे कई तरह के सवाल जिसमें कुछ common sense से डिल्टेड हो तो जैसे कि हम यह प्रोग्राम भुपाल से कर रहे है तो भुपाल से यह आज का जो सवाल है जैसे कि बोपाल से एक हवाई जाज लाई टुड़ती है दिल्ली के लिए वो जाती है देड़ गंटे में दिल्ली और वापस आती है नब्बे मिनिट में ऐसा क्यों पता नहीं से थोड़ा तो अनिपड़ आदमी के बाद तो सब्सक्राइब कुछ नहीं जाना थे थोड़ा बहुत तो होगा है यार क्या नाम क्या है अब बहुत बढ़िया जो काम है तो एक सवाल फिर भी पूछ रहो मैं आप से उसको जवाब अगर दे दे तो आप क्या है अब मेरे पास से बोबाई जैसे बोपाल से एक हवाई जोड़ता है दिल्ली के लिए देड़ गंटे में पहुसता है दिल्ली और दिल्ली से आता है तो 90 मिनिट में बोपाल ऐसा क्यों इतना बड़ा अंतर क्यों अब यह दो नहीं को पता होगा पहले तेस्ट स्पीट से जाती होगी बाद में तो लोटते में ऐसी स्पीट धीमी क्यों हो जाती है मैं पूछना जारो मौसम के कारा है कि चलिए हमारे साथ एक और शक्त मौझूद है जो की इसी सवाल का जवाब देने वाले है कि सवाल यह है कि एक भुपाल से हवाई ज़ुडता है दिल्ली के लिए देड़े मिनिट में और दिल्ली से वापस भुपाल आता है तो 90 मिनिट में तो इसना बड़ा अंतर कि होगा कुछ ना कुछ कारण उसका कुछ तो मतलब क्या कारण हो सकता है कि ट्रैफिक के कारण क्या होता है कि ट्राफिक दो ही नी सकता ना कि बोपाल से दिल्लीक एक फ्लाइट उड़ती है वाई जाचे गुड़ता है वो पहुसता है देड़ गंटे में पर आता है 90 मिनिट में वापस है सकते हैं कि देड़ गंटे में जाता है और 90 मिनिट में वापस आता है कि बड़ा अंतर कि प्लेन उड़ाने वाला कौन होता है वो जावर सरे तहीं कुछ यात्वियों के कारण कुछ उनकी आसो विधाए होगी जबार दी जाना रहता हो तो जल्दी पहुच जाते हो जल्दी उनके क कारण अ 뉴스 अरम फोकर क्रिंट यह लोग रहते होंगे अनके करण धीरैं धीरैंश जबा कोiec कॉमन सेंस है आप में? जी कितना है? काफी जादा कहां रखे आपने? जी में रखे निकाल के बता सकते हैं? जी में बहुत अच्छा है आप ये बात गौर कीजिए मैं कॉमन सेंस की बात कर रहा हूँ और कुछ मत बताईएगा या तो और भी कुछ कारण हो जकते हैं किर रखी है की ट्राफिक या हो गया है कुछ पबलीक जहे जाने में कुछ लेट आ रहा है जा रहे हैं प्र ईब behaviors थोड़ा बहुत आना चींद देढ घंटे में पहूंचता है और 90 इंट में वापता है इतना बड़ा अंतर आ तो दूसरे रास्ते स्यात्यों की शॉटकट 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 रूपर कहां के शॉटकट भाई क्यों नहीं हो सकता सर्थ यहीं सवाल पूछूगा वाई जात तो फ्लाइट एक होपाल से डिल्ली के लिए गंटे में पाुसति है यहांव्ण क्यों इसलिए रुख जाता है बीच में कभी रुख जाता होगा किस कंट पहां रुख ना हो तो नीचे लैगा यहांजाएगा सभी बात है यह तो चलिए थोड़ा कॉमन सेंस है जी जब 90 मिनिट में उदर से आता है और जेल गंटे में जा रहा है तो मतला मैं चाहूंगा कि गंटे में कवर होना चाहिए सरकार को मोदी जी को इसको इस चीज के लिए कि यह बड़ा मुद्धा है क्योंकि जितने भी मुद्धे चल रहे डिमोनिटाइजेशन वगरे उनसे भी बड़ा मुद्धा है हमारे सामने आ रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है देड़ गंटे में पहुंच रहा है 90 मिनिट में अब को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए इस पर सवाल जबागने चाहिए नॉर्मल सा सवाल है कि जैसे आपने हवाई जाज उड़ते हूँए देखे हूंगे तो हवाई जाज भुपाल से दिल्ली के लिए उड़ता है तो देड़ घंटे में पहुंचता है पर दिल्ली से आप में है common sense नहीं है तो इतना बड़ा अंतर जो आता है बाई लोग तो लेट हो जाती है आने में क्या हो रहा उपर की शॉटकट मारती है जाने में जाने में थोड़ी शॉटकट मारती हो गया आने अर्फ। इसके लिए सरकार को कुछ करना चाहिए मोदी जी को कुछ करना चाहिए बहुत बड़ी समस्या है अमारे बीच में तो क्या धे सरकार को कुछ करना चीज के लिए दीरे चलाता होगा हो जो ड्राइबर रहता है प्लेन का द्राइबर रहता है ने प्लेन में अच्छा तो वह लेट कर देता होगा शायद यह दिरे मतलब को यह ट्राफिक या सामने सा रहा हो तो इसके लिए सामने से दूखसरी गाड़ी अभी आती होगी या तो रुख जाती होगी उपर रुख जाती होगी हो सकता है ऐसा भी हो सकता है या तो शॉट्ट पर मार सकते है जहां तक स्पीड के सापसी होगा मुझे जा लगता है आपके ऐसा क्यों बोपाल से दिल्ली 90 मि कि बड़ी दूविदा का कारण आ गया है हमार सामने सक्यों हो रहा है पता नहीं आ रही है तो नहीं को यह गंटे गंटे कैसा चलिए भाई निके बास कॉमंसेंस जैसे कि इनने कहा था कि बहुत भराई और सच्छ में बहुत कॉमंसेंसे उसक्तु पहले हमें बंदे मिले च जैसे कि आपने देखा हमने कई लोगों से यह कॉमंसेंस का सवाल पूछे कईयों को आंसर नहीं पताता हो तो अबर उन्में से भी कुछ बंदे निकिले ज्रगी साहो जी जिन्हों ने अंसर गिया कि सेम टाइम होता है नंबे मिनितों जैड़ गंटे और ऐसे ही कई सवाल ह जे आपने हो अएने से इखा है यह जिया फिर्थे।